फ्रेंड्स, कहानी की शुरुआत होती है एक बिल्डिंग से, जहां अचानक आग लग जाती है। धुआं चारों तरफ छा जाता है और चीख पुकार मच जाती है। पुलिस वाले अपनी जान की बाजी लगाकर इस बिल्डिंग में फंसे लोगों को बचाने की कोशिश में जुट जाते हैं। इसी बीच हम देखते हैं कि मैक्स नाम का एक पुलिस ऑफिसर जो बड़ी बहादुरी से लोगों को बचा रहा था, वो एक बूढ़ी औरत को आग की चपेट से निकालता है। वो बूढ़ी औरत रोते हुए मैक्स से अपने पति को बचाने की गुहार लगाती है। मैक्स उनको दिलासा देता है और उनके पति को बचाने के लिए वापस घर में चला जाता है, लेकिन तभी अचानक बिल्डिंग की छत गिर जाती है और मैक्स वहीं दबकर मारा जाता है। सीन चेंज होती है। हम मैक्स के पिता जेम्स को देखते हैं। जेम्स अपने छोटे बेटे टॉम को जगाने की कोशिश में लगा हुआ है। टॉम बड़ा ही आलसी किस्म का आदमी है। वो दिन भर बस सोता ही रहता है। जेम्स ने बड़े मुश्किलों से टॉम के लिए एक कॉमिक्स की दुकान खोली थी ताकि वो थोड़ा बहुत काम करे और घर का खर्चा चला सके। अब कहानी में हम एक डिटेक्टिव डेविड को देखते हैं। डेविड को जेम्स के घर पर भेजा गया है। जेम्स कल ही रिटायर हुआ है, लेकिन वो अपने आखिरी केस को सुलझाना चाहता है। दोनों मिलकर इस नए केस पर काम शुरू कर देते हैं, जिसके बाद ये दोनों एक बिल्डिंग में जाते हैं जहां से अजीब सी बदबू आ रही थी। पड़ोसी इस बदबू से परेशान थे। डेविड और जेम्स को शक है कि कुछ गड़बड़ है। दोनों बिल्डिंग में बने बेसमेंट में जाने का फैसला करते हैं। अंधेरे बेसमेंट में उन्हें एक लाश दिखाई देती है जो कि बुरी तरह से जख्मी है और बदबू उसी लाश से आ रही थी। लाश का हाल देखकर डिटेक्टिव डेविड और जेम्स हैरान हो जाते हैं। वो तुरंत पुलिस को सूचना देते हैं और लाश को पोस्टमार्टम के लिए भेज देते हैं। पोस्टमार्टम रिपोर्ट से पता चलता है कि इस इंसान को बहुत सारे स्टेरॉइड दिए जा रहे थे और उसे जबरदस्ती वर्कआउट कराया जा रहा था। जब वो बेंच प्रेस कर रहा था तो उसकी रॉड उसके गर्दन पर गिर गई, जिससे उसकी मौत हो गई। तभी अचानक डेविड की बॉस नॉर्मा वहां पहुंचती है। वो कॉमिक्स की बहुत बड़ी फैन है और आज तो उसने कॉमिक्स के किरदार जैसा ही कपड़ा पहन रखा है। नॉर्मा आते ही जेम्स को इस केस से हटा देती है क्योंकि वो पहले ही रिटायर हो चुका था। हालांकि इससे डेविड को बहुत गुस्सा आता है, लेकिन वो कुछ कर नहीं पाता। रात को डेविड के पास एक कॉल आती है और उसे पता चलता है कि एक और लाश मिली है। जब वो मौके पर पहुंचता है तो उसके होश उड़ जाते हैं क्योंकि मारने वाले ने इस लाश को एक प्राचीन योद्धा का कवच पहनाया हुआ था और उसके सीने से दिल निकालकर एक मशीन से कनेक्ट किया गया था। ये सब कुछ बहुत ही अजीब था, लेकिन एक बात तो बिल्कुल साफ है कि इस आदमी की तड़प तड़प के मौत हुई है। किसी ने इस पर कई तरह के एक्सपेरिमेंट्स किए हैं। डेविड को समझ नहीं आ रहा था कि आखिर कौन इतना क्रूर हो सकता है, ये सब क्यों हो रहा था। तभी टॉम की नज़र जेम्स के पास रखी उस मरे हुए आदमी की फोटो पर पड़ती है। टॉम अपने पिता से कहता है कि ये तो बिल्कुल हल्क जैसा लग रहा है। याद है पहले हल्क ग्रे रंग का होता था, शायद कोई इसे नया हल्क बनाना चाहता था, लेकिन ये बीच में ही मर गया। जेम्स टॉम की बात सुनकर हैरान हो जाता है। वो इस पूरे मामले में और उलझ जाता है। अगले दिन ऑफ़िस पहुंचकर जब उसे कल रात मिली लाश के बारे में और जानकारी मिलती है तो वो और भी चौंक जाता है। दरअसल उस आदमी का दिल निकालकर उसे ज़िंदा रखने की कोशिश की गई थी। बिल्कुल आयरन मैन की तरह लग रहा है, जैसे हत्यारा अपनी खुद की superhero टीम बनाना चाहता है। जेम्स की बातें सुनकर नॉर्मा थोड़ी डर जाती है। उसे भी लगता है कि शायद जेम्स सही कह रहा होगा। इसीलिए वो टॉम को डेविड का पार्टनर बनाती है। टॉम कॉमिक्स और superhero के बारे में एक एक्सपर्ट की तरह था। उसकी डिटेल्स इन्फॉर्मेशन डेविड के लिए एक वरदान साबित हो सकती थी। दोनों उस जगह पर पहुँचते हैं, जहाँ वो आर्मर वाला आदमी मिला था। जब टॉम और डेविड उस जगह पर पहुँचते हैं तो उन्हें चारों तरफ़ लॉर्ड ऑफ़ द रिंग के हथियार दिखाई देते हैं। लेकिन एक चीज़ ऐसी होती है जो टॉम को हैरान कर देती है, एक कुल्हाड़ी। ये कुल्हाड़ी लॉर्ड ऑफ़ द रिंग में नहीं थी। टॉम को लगता है कि इस कुल्हाड़ी में कोई तो रहस्य छिपा है। इसीलिए डेविड इसे तुरंत फॉरेंसिक लैब भेज देता है और कुछ दिनों बाद पता चलता है कि कुल्हाड़ी पर एक फायर फाइटर के फिंगरप्रिंट्स मिले हैं। सभी तुरंत उस फायर फाइटर के घर पहुँच जाते हैं। घर से धुआँ उठ रहा था। जब वो कमरे में एंट्री करते हैं तो उनके रोंगटे खड़े हो जाते हैं। कमरे में एक भयानक माहौल बना हुआ था। फायर फाइटर एक कांच के पिंजरे में बंद था और उसने एक अजीब सा सूट पहना हुआ था। ऐसा लग रहा था कि उसे ज़िंदा जलाने की कोशिश की जा रही है। सभी मिलकर पिंजरा तोड़ देते हैं और उसे बाहर निकालते हैं, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी थी। वो आदमी पहले ही दम तोड़ चुका था। टॉम बोलता है, लगता है किलर इसे ह्यूमन टॉर्च बनाना चाहता था, बिल्कुल कॉमिक्स की तरह, लेकिन ये भी बाकियों की तरह मारा गया। अब इस लाश को भी पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया जाता है। पोस्टमार्टम रिपोर्ट से पता चलता है कि उस आदमी का सूट उसकी स्किन से चिपका दिया गया था। ऐसा लगता है कि पहले उसकी बॉडी को बहुत ज़्यादा गर्म किया गया होगा और फिर उसे ठंडा करने के लिए ये सूट पहनाया गया था, लेकिन ये सूट उसकी स्किन से जुड़ गया। वो कम से कम तीन दिन तक इस दर्दनाक हाल में रहा होगा। इन सबसे परेशान होकर डेविड नॉर्मा से बात करता है और जेम्स को दोबारा टीम में शामिल करने को बोलता है, लेकिन नॉर्मा उसे बोलती है कि जेम्स बीमार है, उसे कैंसर है और मैं चाहती हूँ कि वो अपना बचा हुआ समय अपने बेटे के साथ बिताए। डेविड को ये सुनकर बहुत बुरा लगता है। उसे लगा कि उसे जेम्स के साथ कुछ समय बिताना चाहिए, इसीलिए वो डिनर के लिए जेम्स के घर जाता है। रात में डिनर के दौरान टॉम डेविड से उसके माता-पिता के बारे में पूछता है। डेविड बोलता है कि उसके माता-पिता की हत्या कर दी गई थी। वो हमेशा से ही अपने पेरेंट्स के मामले को सुलझाने की कोशिश करता रहा है, लेकिन पुलिस डिपार्टमेंट ने पर्सनल केस की वजह से उसे कभी भी इसकी परमिशन नहीं दी। टॉम डेविड की कहानी सुनकर दंग रह जाता है और बोलता है कि तुम्हारी कहानी तो बिल्कुल बैटमैन जैसी है। डेविड ये सुनकर हैरान हो जाता है। वो नॉर्मा के साथ मिलकर अपने पेरेंट्स के केस की फ़ाइल निकलवाता है, जहां उन्हें पता चलता है कि उसके पेरेंट्स की हत्या करने वाला और जो सुपर villain बनकर लोगों को मार रहा है, हो सकता है कि ये एक ही इंसान हो। फाइल में उन्हें एक नंबर कार्ड मिलता है जिस पर लिखा था डिटेक्टिव 33।
ये वही कॉमिक बुक थी जिससे बैटमैन की कहानी शुरू होती है। इन सबसे डेविड दंग रह जाता है। टॉम कहता है, जो भी ये सब कर रहा है, उसके पास शायद तुम्हारी पुरानी कॉमिक्स होंगी। टॉम बोलता है कि वो शायद कॉमिक्स के ज़रिए ही इन लोगों को मार रहा है और ऐसी पुरानी कॉमिक्स तो आसानी से नहीं मिलती। लेकिन मुझे एक आदमी का पता है, वो हर तरह की कॉमिक्स रखता है। तब सभी उस आदमी के पास जाने का फैसला करते हैं। उस कॉमिक्स डीलर ने उन्हें बताया कि विक्टर नाम के एक आदमी ने वो सारी कॉमिक्स खरीद ली हैं। डेविड को लगता है कि उसे अब विक्टर को ढूंढना ही होगा। वो अकेले ही विक्टर के घर पहुँच जाता है, लेकिन जब वो विक्टर का कमरा खोलता है तो उसे वहाँ विक्टर की लाश मिलती है। डेविड हैरान हो जाता है। गुस्से में वो विक्टर की लाश को ही गोली मार देता है। तभी अचानक विक्टर के शरीर से एक अजीब सी गैस निकलने लगती है। उसी समय वहाँ नोवा नाम का एक आदमी आता है। उसने अपने चेहरे पर एक अजीब सा मास्क पहना हुआ था और यही है असली हत्यारा। गैस की वजह से डेविड को कुछ अजीब सा महसूस होने लगता है। ऐसा लगता है जैसे नोवा के मास्क से कीड़े निकल रहे हैं। डेविड नोवा से पूछता है, तुम ये सब क्यों कर रहे हो? नोवा कहता है कि मेरी कहानी में तुम हीरो हो और मैं विलन। दोनों में लड़ाई शुरू हो जाती है। तभी नॉर्मा भी वहाँ आती है और नोवा को गोली मारने की कोशिश करती है, लेकिन नोवा उसकी आँखों में कुछ छिड़क देता है और वहाँ से भाग जाता है। डेविड टॉम को सब कुछ बताता है। फिर टॉम कहता है कि नोवा खुद को सुपर विलन समझता है और तुम्हें superhero. वो तुम्हें एक हीरो की तरह चुनौती देना चाहता है। इसका मतलब है कि डेविड को भी नोवा से लड़ने के लिए तैयार होना होगा। नोवा ने बाकी लोगों को सिर्फ़ इसलिए मारा है ताकि डेविड उस तक पहुँच सके। टॉम की बातें सुनकर डेविड हैरान हो जाता है। उसे यकीन नहीं हो रहा था कि कोई ऐसा भी कर सकता है। लेकिन टॉम की बात सुनकर उसे लगता है कि उसे कुछ करना होगा। वो भी अब superhero जैसा एक अजीब सा कॉस्ट्यूम पहन लेता है और नोवा से लड़ने के लिए तैयार हो जाता है। उधर जेम्स चुपके से ऑफ़िस पहुँचता है। वो नोवा के बारे में पता लगाने की कोशिश करता है और उसे नोवा की असली पहचान का पता भी चल जाता है। वो ये जानकारी लेकर डेविड के पास जा रहा था कि तभी नोवा वहाँ आता है। वो जेम्स पर हमला कर देता है और उसे बंदी बना लेता है। अब नोवा डेविड को फ़ोन करके बोलता है कि जेम्स उसके पास है। अगर डेविड उसे बचाना चाहता है तो उसे superhero बनकर नोवा से लड़ना होगा। डेविड ये सब सुनकर हैरान हो जाता है। टॉम डेविड को अपने भाई की पुलिस की वर्दी देता है और उसे superhero का लुक दे देता है। डेविड खुद को superhero एप्स नाम देता है और नोवा से लड़ने निकल पड़ता है। उधर जेम्स को नोवा ने कैद कर रखा है। जेम्स नोवा से कहता है, तुम अपना मास्क उतार दो, मुझे पता चल गया है कि तुम कौन हो। नोवा मास्क उतारता है और वो कोई और नहीं, बल्कि वो पोस्टमार्टम करने वाला डॉक्टर है। नोवा जेम्स से कहता है कि मैं दुनिया को एक superhero देना चाहता था और डेविड मेरे लिए बिल्कुल सही था। मैंने पहले भी कई लोगों पर यह एक्सपेरिमेंट किया था, लेकिन वो सब फेल रहा। नोवा आगे बोलता है कि उसने जो लोग चुने थे, वो सब क्रिमिनल्स थे, जिन्हें पुलिस कभी पकड़ नहीं पाई थी। मुझे एक बैटमैन जैसा हीरो चाहिए था, जिसमें दिमाग और हौसला हो। डेविड में वो सब कुछ है, लेकिन उसे खुद पर विश्वास दिलाने के लिए मुझे कुछ करना होगा। वो आगे बोलता है कि वो खुद को खत्म कर लेगा।
ताकि डेविड को लगे कि वो इस लड़ाई को जीत सकता है। इस दौरान नोवा एक डरावना काम करता है। वो अपना मुँह एसिड में डाल लेता है, जिससे उसका चेहरा बुरी तरह खराब हो जाता है। तभी डेविड वहाँ पहुँच जाता है। नोवा डर के मारे जेम्स को गोली मार देता है, ताकि जेम्स डेविड को उसकी असलियत ना बता दे। डेविड बहुत गुस्सा हो जाता है और दोनों के बीच एक ज़बरदस्त लड़ाई शुरू हो जाती है। लड़ाई के बीच में डेविड नोवा का मास्क उतार देता है, लेकिन डेविड एसिड की वजह से नोवा को पहचान नहीं पाता। नोवा हँसते हुए बोलता है, तुम्हें क्या लगा था कि तुम इतनी आसानी से मुझे पहचान लोगे? बुराई का कोई चेहरा नहीं होता। फिर वो एसिड में कूदने के लिए नीचे लटक जाता है। नोवा एसिड में कूदने से पहले डेविड से कहता है, मैं एक क्रिमिनल हूँ और तुम एक पुलिस ऑफिसर, तुम्हें मुझे गिरफ़्तार करना चाहिए, ना कि मुझे मारना चाहिए। वो आगे बोलता है कि मैं एक क्रिमिनल हूँ, मुझे सजा मिलनी चाहिए। जवाब में डेविड बोलता है, तुमने खुद कहा था कि तुम्हें एक हीरो चाहिए, तो मैं हीरो बनकर तुम्हारे सामने खड़ा हूँ। उसकी बात सुनकर नोवा खुश हो जाता है, ये सोच के कि उसका प्लान काम कर गया है। नोवा डेविड को एक असली हीरो बना देता है और वो खुशी खुशी एसिड में कूद जाता है। थोड़ी देर बाद डेविड और बाकी लोग नोवा के घर जाते हैं। उन्हें बेसमेंट में एक सीक्रेट रूम मिलता है, जो बिल्कुल बैटमैन की गुफा जैसी लग रही थी। बेसमेंट में एक सुपर कंप्यूटर है। यहाँ सभी को पता चल जाता है कि नोवा ही वही डॉक्टर है जो पोस्टमार्टम करता था। अब डेविड दिन में पुलिस ऑफिसर बनकर काम करता है और रात में एक superhero बनकर शहर को बचाता है। नोवा का तरीका गलत है, लेकिन उसने शहर को एक असली हीरो दिया है और इस तरह इस कहानी का अंत होता है। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको ये कहानी? कमेंट में ज़रूर बताएँ। साथ ही ये बताना ना भूलें कि इसके बाद आप कौन सी मूवी की कहानी को सुनना चाहेंगे। अगर आपको हमारा एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। जल्द ही मिलते हैं एक और मज़ेदार कहानी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।